Hello everyone, good morning, नमस्कार। 29 सितंबर 2024 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज की जितने भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ और editorial होंगे वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। हालांकि संडे को editorial नहीं आता, उसकी रिप्लेसमेंट आता है एफएक्यू यानी फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन, यानी ऐसे टॉपिक जो पूरे वीक न्यूज़ में रहे। वीडियो को शुरू करने से पहले एक क्वेश्चन आप लोगों से है। हम लोग काफ़ी समय से एक दूसरे से जुड़े हैं, तो आप लोग सभी अपने अपनी होम डिस्ट्रिक्ट, अपना होम स्टेट ज़रूर कमेंट करिए। और इसके साथ मोस्ट इम्पोर्टेंट है आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, यानी आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है, वो भी आप ज़रूर नीचे कमेंट करिए। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट पेज की इम्पोर्टेंट न्यूज़ के साथ। लेफ्ट हैंड साइड अगर आप देखेंगे तो एक डिबेट चल रही है, एज यूजुअल बहुत नॉर्मल होता है। पाकिस्तान के कोई भी रिप्रेजेंटेटिव यूनाइटेड नेशन में जाते हैं, उनकी चार लिखी हुई बातें जो भारत के बारे में कुछ भी बोल देते हैं, तो उसको रिप्लाई किया गया है एक तरीके से भारत के रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा। यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट दी गई कि पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर का क्रिटिसिज्म है ये ट्रेवेस्टी है। ट्रेवेस्टी का मतलब एक तरीके से मजाक जैसा है, इनको लाइक जो लिखी लिखाई चार चीज़ें बताई जाती वो सेम इन्होंने इंडिकेट करी। इसके अलावा ऐसी कंट्री जो टेररिज्म से कॉम्पैक्टेड है और एक तरीके से टेरर के कॉन्सिक्वेंसेस खुद ही फेस कर रही है, वो कंट्री हमें ज्ञान दे तो थोड़ा अच्छा नहीं लगता। ये असेंबली, ये यहाँ पर अगर हम बात करें हमारी जो रिप्रेजेंटेटिव है भाविका मंगल, मंगलंदन करके, इन्होंने इसको आंसर किया और ये बताया कि आज मॉर्निंग में हमने एक विटनेस किया कि एक, एक कंट्री जो मिलिट्री के द्वारा रन की जाती है, जिस कंट्री की global reputation terrorism, narcotics trade, transnational crime और इन सब में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, यानी नेगेटिवली एक तरीके से कोई कंट्री पॉपुलर है, वो दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी पर सवाल उठाती है, तो ये थोड़ा मजाक जैसा लगता है। इसके अलावा पाकिस्तान ने इंडियन टेरिटरी, पाकिस्तान के बारे में बताया गया कि पाकिस्तान जो है वो इंडियन टेरिटरी के अंदर स्पेशली जम्मू एंड कश्मीर में जो इलेक्शन प्रोसेस है उसको डिसरप्शन करना चाहता है, लेकिन वो होगा नहीं। इसके अलावा भारत की फाइनेंशियल कैपिटल पर अटैक हो, मार्केट प्लेस और पिलग्रिम रूट्स पर अटैक हो, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म हो, इन सब के जो कॉन्सिक्वेंसेज है, पाकिस्तान बहुत अभी चौड़ा होकर अटैक्स में या इस तरह के जो टेरर ग्रुप है उनको सपोर्ट करता है। बट एक कहावत है कि अगर घर में सांप पालोगे तो एक दिन आपको भी डसेगा। तो ये जो टेररिस्ट को ये लगता है कि इनके आ, परम आदरणीय है, तो आने वाले समय में यही टेरर ग्रुप जो है पाकिस्तान के अंदर इनस्टेबिलिटी इतनी क्रिएट कर देंगे कि पाकिस्तान के जो आज राजा महाराजा बने बैठे हैं उनके लिए जीना मुश्किल हो जाएगा। और इसके कॉन्सिक्वेंसेज भी देखने को मिले। पीछे कई साल पहले पेशावर के अंदर जो अटैक हुआ था बच्चों पर, खैर बच्चों पर जो अटैक होता है भारत में भी उसका विरोध हुआ कि अटैक्स का तरीका हो सकता है बट बच्चों पर स्पेशली स्कूल चिल्ड्रंस पर अगर होता है तो वो काफ़ी ख़तरनाक है। इसके अलावा पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा कि एलओसी के बाहर ये सब चीज़ें करना चाहती है, भारत एलओसी को कंट्रोल एक तरीके से क्रॉस करना चाहती है, पाकिस्तान के द्वारा ऑक्यूपाइड कश्मीर को वापस लेना चाहती है, म्यूचुअल स्ट्रेटजिक रिज्यूम इन सब के बारे में, न्यूक्लियर कॉन्टेक्स्ट के बारे में बात किया। इसके अलावा इन्होंने एक अलग सी बात कर दी जो थोड़ा सरप्राइजिंग है कि भाई आ, भारत जो है वो इंटरनेशनली इस तरह के ऑपरेशंस कर रहा है जहाँ पर इंडियन नेशनल्स की हत्या करने जैसी एक्टिविटी, जैसे जम्मू सॉरी अमेरिका और कनाडा ने जो एलिगेशन लगाया ये उनको फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। तो उस वर्ड्स को एक तरीके से यूज़ करा। इन्होंने क्रिटिसिज्म किया कश्मीर, जम्मू और कश्मीर का रीऑर्गेनाइजेशन जो 5 अगस्त 2019 को डिसीजन लिया गया था। भारत में हिंदू मुस्लिम वही सेम चीज़ें इन्होंने बताई कि इस्लाम भारत में ख़तरे में है, ये जो मुस्लिम लोग हैं वो ख़तरे में है। तो जिस स्टेट के बारे में बात कर रहे हैं उसमें मुस्लिम मेजोरिटी है, अगर मुस्लिम ख़तरे में होते तो फिर ये नंबर ऑफ पॉपुलेशन कैसे होती है। ये थोड़ा सा पाकिस्तान और बहुत सारी ऐसी कंट्रियों का ये बहुत क्लियर एजेंडा है कि एक तरीके से चीज़ें नेगेटिवली क्रिएट की जाए। दूसरा, अगर आप देखेंगे मुस्लिम्स की बात नहीं है, आप माइनॉरिटीज़ की प्रॉपरली बात करिए। भारत की नेबरिंग कंट्री, तीन कंट्रीज़ का एग्जांपल ले लीजिए, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश। अफ़गानिस्तान थोड़ी कम नेबरिंग है बट है नेबरिंग ही, ठीक है। तो इन तीनों कंट्रीज़ में पिछले 50 साल में, 60 साल में जो माइनॉरिटी का स्टेटस है नंबर ऑफ परसेंटेज में, तो आप देखेंगे बहुत ही कम हो गया है as compare to India. India में तो बढ़ा है, बल्कि माइनॉरिटी का जो नंबर्स है, पॉपुलेशन है, वो इंक्रीज हुआ है as compare to these country. इनके इनके अलावा क्रिटिसिज्म किया गया कि भाई उन्नीस सौ इकहत्तर में तुम जो ये बड़े बड़ा ज्ञान यहाँ पेल रहे हो, माइनॉरिटीज़ पर जो इन्होंने अटैक किया था, भाई इवन मुस्लिम लोगों पर भी पाकिस्तान ने ईस्टर्न बांग्लादेश में जो घटनाएँ करी थी वो शेमफुल है पूरी सोसाइटी के लिए। मास किलिंग करना, आ, एक तरीके से सेक्सुअल हरेसमेंट करना, उन सब में प्रॉपर इन्वॉल्वमेंट इनकी रही है। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करें अलकायदा और इस तरह के ऑर्गेनाइजेशंस यहाँ पर देखने को मिले, जैसे पाकिस्तान के एबटाबाद में अलकायदा के जो लीडर ओसामा बिन लादेन, उनको परमानेंटली शिफ्ट किया गया। इसके अलावा ये आ, एक तरीके से कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कि नॉर्थ अमेरिकन सॉइल पर जो एक केस था अभी गुरपतवंत सिंह पन्नू का, वो क्रिटिसिज्म कर रहे हैं इंडिया का। खैर ये है क्या, मतलब अजीब सी कंट्री है, इनके स्पीच को ध्यान नहीं देना चाहिए। पाकिस्तान की रिप्रेजेंटेशन ऐसी नहीं है कि इनके स्पीच को देश के अंदर डिस्कस किया जाए, ये इरेलीवेंट है कंट्री है। और ये अमेरिका के बारे में ऐसे डिस्कस कर रहे हैं जैसे अमेरिका और ये गुरपतवंत सिंह पानू जो इनके परम पिता के समान है, ठीक है। तो इस तरह की जो स्टेटमेंट्स आती है, खैर ऑफिशियली जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो उसका क्रिटिसिज्म करेंगे, काउंटर भी करेंगे, बट पाकिस्तान पर्सनली मुझे लगता है कि इरेलीवेंट कंट्री है, ये गिरवी देश है, ये चाइना की जागीर है, कभी भी इस पर कब्जा कर लेगा क्योंकि इतना ज़्यादा लोन ले रखा है। इसके अलावा अभी हमने थोड़े दिन ये पहले पढ़ा था कि लेबनान में एक और घमासान हो सकता है, एक ऐसी कंट्री जो अभी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में आ गई है। लेबनान में एक टेरर आउटफिट है जिसका नाम है हिजबुल्ला। हिजबुल्ला को बेसिकली ईरान बैक करता है। बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स हैं जिसको ईरान बैक करता है और ये काउंटर करने की कोशिश करते हैं इसराइल को। अब इसराइल वो कंट्री है, खैर आजकल थोड़ा सा स्ट्रगल कर रही है। इसराइल वो कंट्री है, उसको ये पता है कि अगर उसको सर्वाइव करना है तो वो डिफेंसिव के साथ साथ ऑफेंसिव अप्रोच भी फॉलो करती है। तो उन्होंने रिसेंटली क्या किया, हिजबुल्लाह का एक टॉप लीडर है नसरल्लाह करके, तो भाई इसकी इन्होंने हत्या कर दी लेबनान के अंदर। उसके बाद फिर आने वाले टाइम में उम्मीद है कि ये जो घमासान है अभी गाजा के अंदर हमास और इजराइल में चल रहा था, आने वाले टाइम में लेबनान में हिजबुल्लाह जो एक्टिवेट है वो और इजराइल का भी होगा, यानी टू फ्रंट वॉर जैसी सिचुएशन जो है क्रिएट होने वाली है। Hope for the best and ready for the worst करके जो स्टेटमेंट है वो अप्लीकेशन यहाँ अप्लीकेबल यहाँ पर होगी। इसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें पीएम मुफ्त बिजली सोलर योजना जो पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए की सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है, ये पूरे देश में one crore roof top solar installation करेगा। तो ये धीरे धीरे पॉपुलैरिटी गेन कर रही है बेनिफिशरीज के अगेंस्ट। और गुजरात इसमें अगर आप सोलर कैपेसिटी के बारे में, रूफ टॉप सोलर कैपेसिटी के बारे में उसमें लीड कर रहा है। इसके बाद यहाँ पर बांग्लादेश के जो नागरिक है इलीगल तरीके से भारत में एंट्री करते हैं और कई बार बहुत सारे डॉक्यूमेंट ये फर्जी तौर पर एक तरीके से बना लेते हैं। तो इस कॉन्टेक्स्ट में बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ने यू I D A यानी unique identification development authority of India, जो आधार कार्ड को एक तरीके से डील करती है, उनको कहा कि भाई आधार कार्ड को डीएक्टिवेट किया जाए, खासकर जो इलीगल और अनडॉक्यूमेंटेड माइग्रेंट्स हैं बांग्लादेश से। देखो बांग्लादेश के नागरिक भारत में इलीगल तरीके से आने की कोशिश करते हैं, ह्यूमन ट्रैफिकर्स और बहुत सारे नेक्सस नज़र आता है, तो इनको डीएक्टिवेट करना, क्योंकि कई बार क्या होता है ये आधार कार्ड के थ्रू जो दूसरे फर्जी डॉक्यूमेंट्स हैं, जिसमें नंबर ऑफ़ डॉक्यूमेंट्स में अगर हम बात करें पैन कार्ड है, driving licence, voter card, passport, इस तरह की चीज़ें ये बनवा लेते हैं, तो उनको डीएक्टिवेट करना और प्रॉपर उन पे एक तरीके से कह सकते हैं कि इलीगल माइग्रेंट इंडिया में नहीं आने चाहिए। डॉक्यूमेंटेड आए कोई दिक्कत नहीं, बिना डॉक्यूमेंट के अगर कोई भी व्यक्ति भारत में एंट्री करता है और अगर कोई व्यक्ति इस तरह के डॉक्यूमेंट्स बनवाने में उनकी मदद करता है तो उसके अगेंस्ट हमें एक स्ट्रॉन्ग लॉ की रिक्वायरमेंट है कि खतरनाक लॉ लेकर आइए। खासकर इलीगल माइग्रेंट इनके लिए बहुत ईजी होगा, या कुछ जो मैं ये कहता हूँ कि अगर इलीगल डॉक्यूमेंट बनवा रहा है दूसरी कंट्री का तो वो गद्दार की कैटेगरी में काउंट किया जाना चाहिए कि भाई आप फर्जी डॉक्यूमेंट किसी के बनवा कैसे सकते हैं, ठीक है, क्योंकि वो सीरियस कंसर्न है। इसके बाद अगेन जो पाकिस्तान को क्रिटिसिज्म किया गया है या पाकिस्तान ने जो स्टेटमेंट दी उसको काउंटर किया गया हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब के द्वारा कि आज के टाइम पे जो पाकिस्तान की जो सिचुएशंस है वो अपने आप उन्होंने क्रिएट करी है। कुछ कंट्री सर्कमस्टेंसेस से घिर जाती है, कुछ कंट्री खुद अपने सर्कमस्टेंसेस जो है वो क्रिएट करती है। तो क्रिटिसिज्म किया गया पाकिस्तान के स्पीच का, या पाकिस्तान ने जो इंडिया का क्रिटिसिज्म किया भारत ने उसको रिस्पॉन्ड किया कि भाई पाकिस्तान की जो हालत है वो डिजास्ट्रस कॉन्सिक्वेंसेस फेस कर रहा है, वो उसकी खुद की चॉइस है। पाकिस्तान की जीडीपी आज के समय में रेडिकलाइजेशन और टेरर के एक्सपोर्ट में ऑब्जर्व की जाती है। ये सब जो चीज़ें और ये कर्मा का खेल है, ठीक है। तो वो मेन मेन दो तीन बातें बताएगी, या कह सकते हैं कि भारत की तरफ से एक उनको आंसर किया गया। अलग अलग चीज़ें हैं जो सी पैक पर बोला गया कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो हाईलाइट है China larger belt and road initiative का, ये पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर के थ्रू जाता है, इसीलिए हम भी इसमें पार्टिसिपेट नहीं करते या हम इसके मेंबर कंट्री नहीं हैं। तो भारत और पाकिस्तान के बीच में आप देखेंगे इस टाइम पे जो वर्बल डिस्प्यूट है वो नज़र आपको साफ नज़र आएगा और उसके बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया है। बासमती, नॉन बासमती राइस का जो एक्सपोर्ट बैन था वो हटा दिया गया है, छोटी सी न्यूज़ है, ठीक है। कई न्यूज़ बहुत छोटी छोटी आती है, बहुत सिंपल सी आती है। लास्ट न्यूज़ है, उसके बाद ब्रीफ सी न्यूज़ होगी वर्ल्ड अफेयर में। एक टॉपिक है जो काफ़ी ज़्यादा रिसेंटली न्यूज़ में रहा था, वो था पोक्सो के जो प्रोविजंस है उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट ने क्लेरिफिकेशन किया। पोक्सो मतलब जो प्रोटेक्शन करता है सेक्सुअल ऑफेंसेस अगेंस्ट चिल्ड्रन के कॉन्टेक्स्ट में, क्या स्टोरी है अब तक। सुप्रीम कोर्ट ने जो पीनल कॉन्सिक्वेंसेज है उसको क्लैरिफाई किया है, खासकर ऑनलाइन सेक्सुअल मटेरियल जो इन्वॉल्व करता है चिल्ड्रंस को, उस कॉन्टेक्स्ट में कि अगर कोई व्यक्ति इनको व्यू, डाउनलोड और स्टोरिंग कॉन्टेक्स्ट में इन्वॉल्व रहता है तो उसके अगेंस्ट ये कानून जो लागू होगा। क्रिमिनल लाइबिलिटी केवल क्रिएट करने में, अपलोड करने में और ट्रांसमिट करने में ही लिमिटेड नहीं रहेगी, यानी सेक्सुअल ऑफेंसेस के केस पोक्सो के अंडर जो है वो आ, एक तरीके से आप देखेंगे कि वो अलग अलग कैटेगरी में भी लागू हो गई। ये पूरा मैटर कोर्ट तक पहुंचा कैसे?
एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन से उन्होंने मद्रास हाई कोर्ट की जजमेंट के अगेंस्ट जिन्होंने क्वेस्ट कर दिया था कि क्रिमिनल चार्ज एक व्यक्ति के अगेंस्ट जो आ, कोई वीडियो जो चाइल्ड पोर्नोग्राफी का वो व्यू कर रहा था, स्टोर कर रहा था अपने डिवाइस के अंदर, तो उसको लेकर ये बताया गया कि भाई ये आ, मद्रास हाई कोर्ट ने उसको क्वेस्ट कर दिया था, बट उसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया। इससे पहले उनके against national crime record bureau के द्वारा एक केस फाइल किया गया था। इसके बाद चार्जशीट हुई सिक्सटीन सेवन बी और 2000 के अंडर और 15 मंथ पॉक्सो एक्ट के अंदर। 67 बी जो है 2009 में इंट्रोड्यूस किया गया था, जिसमें 5 से 10 साल तक जेल हो सकती है अगर कोई व्यक्ति इस तरह के ट्रांसमिशिंग और पब्लिशिंग या डेपिसिट डेपिसिट करता है कोई भी इस तरह के एक्टिविटी को, एक्ट को। इसके अलावा थ्री ईयर का जेल टर्म हो सकता है अगर कोई स्टोर करता है चाइल्ड पोर्नोग्राफी मटेरियल को। तो इस तरह के कुछ सेक्शंस हैं इसमें। अब मेन अगर हम बात करें तो जो हाई कोर्ट की रूलिंग थी कि आ, केवल स्टोर करना और व्यू करना एक तरीके से केस नहीं बनाता, ओवरऑल जो चाइल्ड पोर्नोग्राफी है उसमें पनिशेबल नहीं बनाता, तो सुप्रीम कोर्ट ने उसको क्लैरिफाई किया कि जो हाई कोर्ट की रूलिंग है ना वो एरर है उसके अंदर, तो उस एरर को बेसिकली क्लियर किया है कि अगर कोई व्यक्ति फेल हो जाता है डिलीट करने में, डिस्ट्रॉय करने में, रिपोर्ट करने में, इस तरह की जो पोर्नोग्राफिक मटेरियल्स है जो उनके डिवाइस में होगी, तो वो पॉक्सो एक्ट के अंडर उसको क्रिमिनल एक्टिविटी के अंदर इन्वॉल्व होगा। कंस्ट्रक्टिव पोजिशन पोजीशंस क्या है, तो ये सीवियरिटी शो करता है कि 2019 में अमेंडमेंट किया गया था चाइल्ड पोर्नोग्राफी के कॉन्टेक्स्ट में कि चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ मटेरियल जो आ, एक सीरियस ऑफेंस है, तो भाई क्रिमिनल एक्ट उस पर लागू होगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने बेसिकली जो हाई कोर्ट की वर्डिक्ट है उसको क्वेस्ट किया, उसमें एरर बताया और एक तरीके से कहा कि सारी चीज़ें इसके अंदर इन्वॉल्व होगी और कोई व्यक्ति अगर इस तरह की चीज़ों में होगा तो भाई पॉक्सो एक्ट लगेगा, उसमें कोई डाउट नहीं है। यानी पॉक्सो एक्ट के बारे में ही बेसिकली यहाँ पर बताया गया है। इसके अलावा कुछ छोटी छोटी न्यूज़ आती है वर्ल्ड अफेयर में, जैसे भूटान ने भारत के लिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट सीट के लिए एक तरीके से कहा कि डिजर्व करता है। इसके अलावा चाइना ने फ्लैश पॉइंट रीफ के पास एयर एंड सी पेट्रोल एक तरीके से होल्ड की। दुनिया भर में लोग मारे जा रहे हैं, कहीं पाँच लोग मारे गए हैं, कहीं सात लोग मारे गए हैं, तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। तो बेसिक सी आज जो न्यूज़ थी जो ब्रीफ में हमने देखी, तो ये फ़िलहाल इतना ही जो शॉर्ट में हमने डिस्कस करी। Thank you all, जय हिंद।